एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है आज हम चार धाम यात्रा पर चर्चा करेंगे हिंदु धर्म की पौराणिक कथाओं के अनुसार यदि कोई विक्ति अपने जीवन काल में एक बार चार धाम की यात्रा कर ले तो वह सबी पापों से मुक्त हो जाता है और म्रत्यू के उपरांत मोक्ष को प्राप्त होता है यही द्रडविश्वास दुनिया भर के हजारों ह सी बेर्थ यात्रियों को चारधाम यात्रा के लिए प्रेईरित करता है चार धाम यात्रा प्राकृतिक संधर्ता के शोकिन लोगों के लिए इस यात्रा में आपको स्वच एवं पवित्र नदियां, कल-कल भैते जरने, बर्फ से अच्छादित पहाड और हर तरफ हर्याली और प्राकर्तिक सुंतरता के दर्शन होगे इन पवित्र जगों पर जाकर आपको ऐसा लगेगा कि आप स्वर्ग अर्था देव भूमी में ही आ गए हैं इसमें कोई दोमत नहीं है कि चारधाम यात्रा हिंदूओं में सबसे लोग प्री अध्यत्मिक यात्राओं में से एक है चारधाम का अर्थ है यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ प्रतिवर्ष मई महा में यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ मंदिरों के पट अर्थात द्वार खुलते हैं जो अगले 6 महिनों अर्थात अक्टूबर तक भक्तों के लिए खुले रहते हैं चारदाम यातरा मही महा में तथा सितंबर अक्टूबर महा में की जाना सबसे उप्यूख रहे बरसात के महिनों जुलाई तथा अगस्त में यातरा करना बहुत ज़्यादा खतरनाक माना जाता है क्योंकि इस समय भारी बारिश के चलते जगए जगए रास्ते भूस खलन के करन बंद हो जाते तथा आप रास्ते में ही बुरी तरफ असकते हैं इसलिए हमारी आपको सला है कि आप 15 मई से 15 जून अत्वा 15 सितमबर से 30 अक्टूबर के बीच ही इस चारधाम यातरा का टूर बनाए यह समय इस यातरा के लिए सबसे आइडियल समय होता है अब आपके सामने सबसे बड़ा सवाल यह उत्पन होता है कि इस पवित्य यातरा की शुरुवात कहां से करें तो इसका जवाब है कि चारधाम यातरा एक निश्चित अनुक्रम का अनुसरन करती है चारधाम यातरा हमेशा यमनोत्री धाम से शुरू होकर गंगोत्री, केदारनात्र और बदरिनात धाम पर जाकर समाप्त होती है इसलिए आप अपने घ्रनगर से सबसे पहले हरिद्वार आए हरिद्वार से ही गंगोत्री धाम की यातरा प्रारम की जाती है हरिदवार के लिए पूरे देश के बड़े शहरों से ट्रेन तता बसे चलती है आप दिल्ली से भी आराम से हरिदवार पहुंच सकते हैं दिल्ली से हरिदवार की बस से दूरी लगबक 237 किलोमेटर है तता यात्रा में 4 घंटे का समय लगता है दिल्ली हरिद्वार रूट पर लगबग 30 ट्रेने भी चलती हैं आप अपनी सुविधानुसार हरिद्वार पहुंच सकते हैं प्रयास कीजीगा कि आप हरिद्वार दो पर तक पहुंच जाएं हरिद्वार पहुंचने के बाद आप टेक्सी से अपने द्वारा बुक आनलाइन होटल में चेक इन करें यदि आपने होटल आनलाइन बुक नहीं की है तो आप हर की पोड़ी के पास धर्मशाला या किसी होटल में जाकर सीधे भी बुकिंग कराकर वहां ठहर सकते हैं धर्मशाला का किराया केवल 200 रुपे से 500 रुपे की बीची होता है इसके बाद आप फ्रेश होकर या हर की पोड़ी पर गंगा जी में स्नान करके हर की पोड़ी पर ही किसी भोजनालाई में लंच कर ले लंच करने के बाद आप टेक्सी से हरिद्वार के मंसा देवी मंदिर के दर्शन करने जाएं इस मंदिर तक जाने के लिए केबल कार की सुविधा उपलब दे यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो उन्हें इस केबल कार राइड में बहुत मज़ा आएगा इसके बाद आप चंडी देवी मंदिर, भारत माता मंदिर, स्वामी विवेकनन पार्क आदी देखने जाएं इसके उपरांत आप हर की पोड़ी पर हर शाम को होने वाली गंगा आर्ती में शामिल हो इस गंगा आर्ती में शामिल होने के लिए हिंदू तीर्थ यात्री ही नहीं अपित्तु विदेशी टूरिस्ट भी बहुत बड़ी संख्या में आते हैं गंगा आर्ती में शामिल होने के बाद आप हर की पोड़ी पर किसी भोजनालाय में भोजन करें तथा अपनी होटल या धर्मशाला में जाकर विश्राम करें इस प्रकार आपकी चार धाम यातरा का पहला दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था दूसरे दिन सुबह आप हर की पोड़ी पर गंगा जी में सनान करें तथा वही पर होटल में नाच्टा करने के बाद अपनी होटल से चेक आउट करें इसके बाद आप हर की पोड़ी के टेक्सी स्टेंड से जान की चट्टी तक के लिए टेक्सी बुक करें जान की चट्टी तक बस से वाभी उपलबते परन्तु टेक्सी से जाने का फायदा यह होगा कि आप रिशिकेश आदी जगों पर घूमते हुए तथा इंजोई करते हुए जान की चट्टी तक पहुँचेंगे जबकि बस से यह सब मिस हो जाएगा यदि आप ज़्यादा सदत से हैं तो आप हरिद्वार से टेम्पो ट्रेवलर या कोई अन्य ज़्यादा सीटर टेक्सी बुक कर सकते हैं हरिद्वार से जान की चट्टी तक की दूरी 221 किलोमेटर है तता रुकते रुकते जाने पर लगबग 7 गंटे का समय लगता है अब आप हरिद्वार से रिश्यकेश की और प्रस्थान करें रास्ते में लगबन जुला भी देखें रिश्यकेश हरिद्वार से केवल 20 किलोमेटर दूर है रिश्यकेश से आप नरेंदर नगर, चमाब, ब्रह्माखाल, बर्कोट, स्याना चट्टी, हरनवान चट्टी, फूल चट्टी होते हुए जान की चट्टी पहुँचेंगे जान की चट्टी पहुँचते पहुँचते आपको शाम हो जाएगी, जान की चट्टी में आपको रात में ठहरना होगा, क्योंकि जान की चट्टी से आपको अगले दिन पेदल पेदल यमनोत्री धाम तक पहुँचना है जान की चट्टी में रुकने के लिए साधरन होटल या रेस्ट हाउस बहुत सस्तर रेट में मिल जाएंगे यही पर आप भोजन करें तता रात में विश्राम करें इस प्रकार चार धाम यातरा का आपका दूसरे दिन समाप्त होता है तीसरे दिन सुभ आप स्नान करने तता नाच्टा करने के बाद जान की चट्टी से मा यमनोत्री धाम के लिए पेदल यातरा प्रारम करें जान की चट्टी से यमनोत्री धाम केवल 6 किलमेटर दूर है यदि आपके साथ बुजुर्ग लोग हैं तो आप जान की चट्टी से पिठ्थू अर्थात घोड़ा भी कर सकते हैं जो उन्हें यमनोत्री धाम तक लेकर जाएगा यमनोत्री धाम पहुँचकर आप यमनोत्री मंदिर में मा यमना की पुजा अर्चना करें इसके बाद आप सब्तरिशी कुंड भी चाहें तो देख सकते हैं सब्तरिशी कुंड से ही यमना नदी का उद्गम होता है परन्तु यह बात याद रखें कि सब्तरिशी कुंड यमनोत्री मंदिर से 14 किलम्टर दूर है तता रास्ता भी बहुत दुरुगम है इसलिए यदि आ अपनी होटल में रात का भोचन करें तता रात में विश्राम करें चोथे दिन आप सुबह का ब्रेकफास्ट करें तता होटल से चेक आउट करें इसके बाद आप जान की चट्टी के टेक्सी स्टेंड से गंगोत्री धाम जाने के लिए टेक्सी बुक करें जान की चट्टी से गंगोत्री धाम की दूरी 220 किलोमेटर है तता यातरा में लगबख 7 घंटे का समय लगता है यमनुत्री धाम पहुचने के बाद आप अपनी होटल या धर्मशाला में चेक इन करें तता रात का भोजन करने के बाद विश्राम करें अगले दिन आप सुबह इसनान करने के उ गंगोत्री धाम मंदिर में जाने के लिए आपको यमनुत्री धाम मंदिर की तरह पेदल नहीं चलना पड़ेगा गोरतलवे की यह मंदिर देवी गंगा को समर्पी थे जो उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में भागी रथी नदी के तट परिस्ती थे कहा जाता है कि गंगोत्री धाम वह इस्ताने जहां देवी गंगा पहली बार भागेरत द्वारा एक हजार वर्षों की तपस्या के बाद स्वर्ग से उत्री थी गोरतलवे की गोमुख ग्लेशियर गंगा नदी का वास्तविक स्त्रोथ है जो गंगोत्री मंदिर से 19 किलोमेटर की दूरी पर है गोमुख ग्लेशियर तक जाना हर किसी के लिए संबव नहीं है क्योंकि गोमुख ग्लेशियर तक गाड़ी नहीं जाती है महा तक पेदल ट्रेकिंग करते हुई जाना पड़ता है इसलिए हमारी सला है कि आप केवल गंगोतरी मंदिर तक ही जाएं गंगोतरी मंदिर के दर्शन के उपरांत आप भोजन करें तता गंगोतरी धाम में स्थित अन्निधार्मिक स्थानों का ब्रह्मन करें इसके उपरांत आप अपनी होटल में रात का भोजन करके रेस्ट करें छटे दिन आप सुबह के ब्रेकफास्ट करें तता होटल से चेक आउट करें इसके बाद आप गंगोतरी धाम के टेक्सी स्टेंड से गोरी कुंड जाने के लिए टेक्सी बुक करें गंगोत्री धाम से आप रूद्र प्रयाग, गुप्तकाश्री, फाटा, रामपूर, सीतापूर, सोन प्रयाग होते हुए गोरी कुंड तक पहुँचने के बाद आप गोरी कुंड में अपनी होटल में डिनर करें तता जल्दी से सो जाएं क्योंकि अगले दिन आपको सुबह सुबह अपनी केदारनाथ धाम के लिए चड़ाई जो शुरू करनी है, गोरी कुंड से केदारनाथ पहुचने के लिए आपको 20 किलोमेटर की ट्रेकिंग अर्थत पेदल चड़ाई करनी होगी, गोर्तलभी की चार धाम यात्रा में तीसरा शंकराचारी द्वारा बनवाया गया था, केदारनाथ धाम जाने के लिए गोरी कुंड ही अंतिम पॉइंट होता है, जहां तक कोई भी परिवन वहान पहुच सकता है अगर आप गोरी कुंड से केदारनाथ तक की ट्रेकिंग से बचना चाहते हैं, तो आप गोरी कुंड से हेलिकाप्टर सेवा से भी केदारनाथ धाम जा सकते हैं अगर आप यह सोच रहे हैं कि गोरी कुंड पहुंचे और आपको हेलिकाप्टर खड़ा मिल जाएगा तो ऐसा नहीं होगा इसके लिए काफी पहले से आनलाइन बुकिंग करानी पड़ती है हेलिकाप्टर द्वारा गोरी कुंड से केदारनाथ तथा वापस केदारनाथ से गोरी कुंड का किराया लगबग 5,000 रुपे होता है तथा एक तरफ की यातरा में केवल 10 मिनट लगते हैं हेलिकाप्टर से केदारना धाम जाने तथा वापस आने की दोनों फ्लाइटों के बीच आपको केवल 6 गंटे का समय दिया जाता है आपको 6 गंटे के भीतर दर्शन करके वापस आना होता है जैसे यदि आप सुबह 7 बजे के फ्लाइट से केदारना तोंचे हैं तो आपको दर्शन करके वापस हेली बेट तक एक बचे के पहले पहुँचना होता है वरना आपकी वापसी की टिकट निरस्त हो जाती है तथा आपको वापस पेदल जाना पड़ता है हेलिकाप्टर सेवा फाटा नामकिस्थान से भी चलती है हेलिकाप्टर के अलावा आप पिट्टू पाल के आदी से भी केदारना धाम पहुंश सकते परन्तु जो आनद गोरी कुंड से केदारना धाम तक पेदल जाने में आएगा वह आनद किसी भी अन्य साधन से नहीं आएगा साथवी दिन आप सुबह चार बज़े उड़ जाए तक गरम पानी से नहाकर अपने परिवार के साथ तयार हो जाए अपने साथ एक एक जूड़ी कपड़े भी रख लें कुछ खाने पिने का सामान भी रख लें आप पांच बज़े तक अपनी होटल से निकल जाए तथा छे बज़े तक केदारना धाम के लिए अपनी चड़ाई शुरू कर दें आपको यात्रा मार्क पर चाय नाश्ते की दुकाने मिल जाएंगी जहां आप आराम से प्रकर्ति का आनल देते हुए चाय नाश्ता करें आप अपने परिवार के साथ इंजॉय करते करते चड़ाई करते जाएंगे अगर आपको भूक लगे तो रास्ते में कई छोटे छोटे भोजनाले भी मिलेंगे जहां आप हलका फुलका भोजन कर सकते हैं आप आराम से भी चलेंगे तो लगभग दोपर तीन बजे तक केदारनाथ मंदिर तक पहुंच जाएंगे इस पूरी चड़ाई में आपको लगभग नो घंटे का समय लगेगा गोरी कुंड से सबसे पहले जंगल चट्टी आएगा उसके बाद रामबड़ा जगए आएगी फिर अगला पड़ाओ लिन चोली पड़ता है लिन चोली से 7 किलमेटर दूर केदारनाथ धाम है आप केदारनाथ धाम पहुँचकर सबसे पहले होटल या टेंट बुक करें उसमें अपना जो भी सामान आप सांथ लाए हैं वो रखें तथा उसके उपरांद केदारनाथ मंदिर में जो शाम के आरती होती है उसमें शामिलो इस आरती के दोरान आप मंदिर में प्रवेश नहीं कर पाएंगे केवल मंदिर के सामने जो चोक है महां से खड़े उकरिये इस आरती का आनन ले पाएंगे इसके बाद आप केदारनाथ ट्रस्ट द्वारा संचाली भोजनाले में भोजन करें तथा होटल या टेंट में रेस्ट करें आठ वे दिन सुबह नान करके आप केदारनाथ मंदिर में श्युजी के दर्शन के लिए लाइन में लग जाएंगे तो लगबग 8 बज़े तक आपको मंदिर में श्रीव जी के दर्शन हो जाएंगे यदि आप लंबी लाइन में नहीं लगना चाहते हैं तो आप VIP दर्शन परची कटा कर भी दर्शन कर सकते हैं जो की प्रतिवेक्ति लगबग 2100 रुपे की होती है दर्शन करने के बाद आप चाही नाश्ता करके होटल से या टेंट से अपना सामन वापस लेकर नीचे गोरी कुंड के लिए प्रस्थान करें रास्ते में आप किसी भोजनाले में भोजन भी कर लें गोरी कुंड वापस आकर आप अपनी होटल में विश्राम करें क्योंकि आप इस यात्रा में भहुत ठक जाएंगे नवे दिन आप गोरी कुंड से बदरिनात धाम के लिए टेक्सी बुक करें चार धाम यात्रा का चोथा और अंतिम धाम बदरिनाद धामी है यह मंदिर भगवान विश्ण को समरपित है अपनी होटल से ब्रेकफास्ट करके आप चेक आउट करें गोरी कुंड से बदरिनाद की दूरी दोसो अठरा किलोमेटर है तथा यात्रा में लगबग 5 घंटे का समय लगेगा गोरी कुंड से रुद्र प्रयाग, कर्ण प्रयाग, नंद प्रयाग, चमोली, बिरही, पीपल कोटी, जोशी मठ होते हुए आप बदरिनाद पहुंचेंगे यदि आप सुबह 9 बजे भी गोरी कुंड से निकलते हैं तो 2 बजे तक बदरिनाद पहुंच जाएंगे रास्ते में ही आप लंच कर ले, आप बदरिनाद धाम में अपनी होटल में चेक इन करें तता सामान होटल में रखने के बाद आप बदरिनाद मंदिर में दर्शन के लिए लाइन में लग जाएं दर्शन करने के बाद यदि समय बचे तो आप आसपास के धार्मी किस्थल भी विजिट कर से ले इसके बाद आप अपनी होटल में आकर रेस्ट करें दसफे दिन आप अपनी होटल में सुबह का ब्रेकफास जल्दी करें तता हरिद्वार के लिए टेक्सी बुक करें इसके बाद आप अपनी होटल से चेक आउट करें तता हरिद्वार के लिए अपनी यातरा प्रारंब करें बद्रिनाथ से हरिद्वार की दूरी 313 किलोमेटर है तता यात्रा में 9 से 10 घंटे का समय लगता है यदि आप बद्रिनाथ से सुबह 9 बजे भी निकलते हैं तो आप शाम को 7 बजे तक हरिद्वार पहुंच जाएंगे इसके बाद आप हरिद्वार से यदि कनेक्टिंग ट्रेन या बस हो तो अपने गरह नगर के लिए निकल जाएं यदि ऐसा नहीं हो तो आप हरिद्वार में किसी होटल में चेक इन करें तता रेस्ट करें अगले दिन आप हरिद्वार से अपने ग्रह नगर के और प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी चार धाम यातरा समाप्त होती है इस दस दिन की चार धाम यातरा से जुड़ी प्रमुग बातें इस प्रकार है पहली आप चाहें तो इस पूरी चारधाम यातरा के लिए हरी द्वार से एक ही टेक्सी बुग कर सकते हैं इससे आपको टेक्सी सस्ती भी पड़ेगी तता हर जगह टेक्सी बुग करने से बच जाएंगे एवं इससे आपका बहुत सारा समय भी बचेगा साथ ही टेक्सी का ड्राइवर आपको इस पूरी यात्रा में गाइड भी करता जाएगा दूसरा पाइंट है हम हमेशा कहते हैं कि आप होटल आनलाइन ही बुक करें परन्तु इस चारधाम यात्रा में हमारी आपको सलाई है कि आप होटल आनलाइन बुक ना करें क्योंकि यदि यात्रा प्लान में थोड़ा सा भी परिवर्तन हो गया तो सारा booking schedule बिगड जाएगा तता पेसे का भी भारी नुकसान होगा इस यात्रा में भूस खलन या ट्राफिक जाम के कारण कभी-कभी 6-6 गंटे के लिए रास्ते बंद हो जाते हैं इसलिए आप गंतव स स्टार वाली सुईधाई नहीं मिलेगी केवल एक कमरा मिलेगा जिसमें बिस्तर होगा तथा एक बातरूम होगा इसलिए होटल्स को लेकर कोई ज्यादा उम्मीदे ना रखें नेक्स्ट है इस यात्रा में गर्म कपड़े तथा रेंकोट अपने साथ जरूर रखें नेक्स अब हम इस 10 दिन की चारदाम यात्रा यमनोत्री, गंगोत्री, कैदरनाथ और बदरिनाथ के अधिक्तम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का टेक्सी का कुल किराया लगबक 30,000 रुपे चार लोगों का 10 दिन का होटल का किराया 10,000 रुपे चार लोगों का 10 दिन का भोजन का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ में 10 दिन का अधिक्तम कुल खर्च 50,000 रुपए यदि इसे हम चार्च डिवाइड करें तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 12,500 रुपए आएगा इस प्रकार आप केवल 12,000 रुपए में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए यमनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रिनाथ की चार धाम यात्रा कर सकते हैं तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही चार धाम यात्रा का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तैंक यू